बावा बास्किनाथ मंदिर दुमका से करीब 40-45 किलोमेटर के दुरी पर इस्तित है और देवगर से करीब 45-50 किलोमेटर के दुरी पर ये मंदिर इस्तित है भक्त जब बावा बेतनाथ धाम देवगर में पुजा करते हैं इसके बाद बावा बास्किनाथ जरूर और इसके पीछे कहानी के बारे में बात करें तो इस मंदीर को समयर मंथन के समय से जोड़ा जाता है क्योंकि कहा जाता है कि बासुकी नाग को मध्य बनाया गया था इसी नाग ने सीव जी की पूर्जार्ज न की थी तब से इसका नाम बास्की नाथ पड़ा और इस मंदीर का वो एक दिन हल चला रहे थे अपने खेत पे हल जोत रहे थे तब ही उसको ये सीवलिंग पराप्त हुई और सपनी में आया कि इस वहाँ पर मंदीर का निर्मान करवाया जा है और तब से इसने मंदीर का निर्मान करवाया और तब से इसका नाम बावावास की नात पड़ा और इस मंदर में आप असानी से पहुंच सकते हैं अपना प्रनेशनल बाइक से कार से या फिर देव घरदुम का हर जगह से इसका जो रूट है वहाँ पे बना हुआ है और यहाँ पर होटल पर आपके वलेबल हो जाएगा प्रावेट होटल या फिर गेस्ट हाउस सरकारी गे माँ करते हैं प्लाइक अर्द कलेश बना हुआ आ धा झाल झाल ए बना है और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सस्क्राइब करें क Weihnacht करें और आगे भिए शेर करें ताकि इस तरह का वीडियो लाते रहें तब तक फिर मिलते हैं तब तक नेस्ट वीडियो में तब तक लेज़ें आब आबा सकीनाथ